मनीष सिसोदिया को बेल क्यों नहीं दी सुप्रीम कोर्ट ने जैस्मिन जी?
चल रही है, चार्जशीट में क्या लिखा है, तो कुछ बड़ी चीजें सुप्रीम कोर्ट ने कही है।
वो 338 करोड़ रुपए की जो बात आई वो कहां से आएगी?
एक जी
338 करोड़ रुपया जो है वो शराब के होलसेलर्स को, ठेकेदारों को मिला।
मैं मैं अब आप अच्छा सवाल पूछा आपने,
जी
अच्छा सवाल पूछा आपने सौरभ जी, लेकिन पहले मैं ये वापस अंडरलाइन कर लूं कि जो दो बड़े आरोप लगाए जा रहे थे कि फला फला आम आदमी पार्टी को नेता को इतने करोड़ रुपए मिले, उसमें से सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि एक सबूत नहीं है इसमें से एक रुपए का लेन देन होने का।
ठीक है जी,
जो 338 करोड़ का फिगर आया ये इससे आया कि पॉलिसी लागू होने पर जितने भी होलसेल डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं उनको ज्यादा प्रॉफिट्स मिले, सारे डिस्ट्रीब्यूटर्स को जो 10 के करीब हैं। इनमें से एक भी रुपया करप्शन तब आता है कि जब इसमें से कोई एक भी रुपया आम आदमी पार्टी के किसी नेता को मिला। दो साल हो गए, 500 रेड, 500 विटनेसेस बुलाए जा चुके हैं, हजार से ज्यादा रेड हो चुकी है, एक चवन्नी का भी रिकवरी नहीं हुआ।
हम्म
और ये गौरव भाटिया जी आज भी गला फाड़ फाड़ के कर रहे हैं और इतना बड़ा घोटाला हो गया जी। ये देख रहे हैं पूरे देश की जनता कि केवल और केवल राजनीतिक दुरुपयोग हो रहा है ईडी और सीबीआई का।
जी,
इंडिया गठबंधन बना और दूसरे दिन से हर विपक्षी नेता के आपने ईडी सीबीआई
अच्छा, अब जैस्मिन शाह जी, जैस्मिन
मैं उत्तर दे दूं अब?
डालना शुरू कर दी। आज
शाह जी देखिए, मैंने भी वो
मुझे
गहलोत के घर पे वहां
पन्ना उसका
उत्तर देने दीजिए,
घुसी हुई है, बिहार में तेजस्वी यादव के यहां घुसी हुई है, स्टालिन के घर पे भी ईडी सीबीआई घुसी हुई है।
कुछ अंश पढ़ा है जिसकी बात आपने की है। देखिए हमारे सामने अभी क्या है, मैं जैस्मिन जी मेरी बात सुने जरा, मेरी बात सुने, देखिए,
आपको पता है कि 2024 का चुनाव आप हार रहे हैं और इसलिए एक ही तरीका है जीतने का, ईडी और सीबीआई को अनलीश कीजिए।
अच्छा ठीक है, मैं मैं ये कह रहा हूं दर्श, दर्शक के, दर्शकों की सुविधा के लिए थोड़ा एक एक करके हम लोग बात करते हैं।
मैं उत्तर दे दूं?
हमारे सामने जो फैक्ट्स हैं केवल उस पर हम लोग बात करेंगे। आपने ठीक कहा, कोर्ट ने कहा यह तय नहीं हुआ है और ये साबित नहीं हुआ है कि किसी आम आदमी पार्टी के नेता को कोई भी रुपया मिला हो, इस ये अभी भी जांच चल रही है, उसका हिस्सा ये साबित नहीं हुआ है। लेकिन आपके, आपने खुद बताया कि 338 करोड़ रुपए का अतिरिक्त मुनाफा शराब के होलसेलर्स को हो गया। ईडी ये कहती है और सीबीआई ये कहती है कि यहीं से गुनाह साबित होता है कि इनको ज्यादा मुनाफा मिला क्योंकि इस तरीके से नई पॉलिसी बनाई गई थी। और ईडी ने कहा यही प्रोसीड ऑफ क्राइम है, यही 338 रुपया जो है ये प्रोसीड ऑफ क्राइम है जो कि कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी को मिला, जो साबित करना है। और इसके बावजूद, इस सब के बाद हुआ ये कि सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि हाँ ये 338 करोड़ रुपया तो हमारे सामने दिख रहा है, इसलिए हम बेल नहीं दे सकते मनीष सिसोदिया को। लोग क्या समझेंगे? लोग तो यही कहेंगे ना कि हाँ आ, देखो शराब वालों को 338 करोड़ रुपया ज्यादा मिल गया, सुप्रीम कोर्ट ने मनीष सिसोदिया को बेल नहीं दी।
लोग यही समझेंगे नहीं, लोग ये नहीं समझेंगे सौरभ जी। सवाल जो था, आरोप जो लगाए गए थे कि आम आदमी पार्टी को फायदा पहुंचा है,
चलिए मैं उत्तर दे दूं जरा।
ठीक है,
उनको करोड़ों का फायदा पहुंचा है, और आज तक मैं वापस कह दूं, दो साल की इन्वेस्टिगेशन के बाद, एक हजार रेड के बाद एक नए रुपया रिकवरी नहीं मिली है, एक रुपया आम आदमी पार्टी के पास आया उसका नहीं हुआ है।
ऑलराइट,
ये जो कमीशन की बात है, इसमें भी कह रहे हैं कि ये टेंटेटिवली एस्टैब्लिश हुआ है कि इतना कमीशन इनको ज्यादा मिला है। क्या ये लेजिटिमेट था, इलेजिटिमेट था, ये ट्रायल स्टेज पे ये लोग प्रूव करें।
चलें गौरव भाटिया से आप जो बात कह रहे हैं उसका जवाब हम लेते हैं।
लेकिन अब तक जो गला फाड़ फाड़ कर कह रहे थे कि आम आदमी पार्टी ने घोटाला किया, कोई घोटाला नहीं हुआ, सुप्रीम कोर्ट खुद कह रही है।
नहीं मिली मनीष सिसोदिया को बेल, नहीं मिली, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने यह तो नहीं कहा कि आम आदमी पार्टी वालों को शराब का पैसा गया, ये तो सिद्ध अभी तक नहीं हुआ।
तो मैं इस पे आ जाता हूं सौरभ जी, बस तीस सेकंड दीजिए। बेल क्यों नहीं मिली?
जी बोले बोले, अच्छा कंप्लीट कर लीजिए,
चलिए मैं अपनी बात अब रख लूं सौरभ जी?
तीस सेकेंड मांग रहे हैं गौरव जी, एक मिनट कंप्लीट कर लें।
सौरभ सौरभ जी, मैं बस अंतिम चीज कहना चाहता हूं कि 30 सेकंड बेल वाले सवाल पे मैं पूछ लेता
हाँ जरूर जरूर।
हाँ बोले
हूं, मैं बता देता हूं आपको दर्शकों को कि ये भी मोदी सरकार की आज देन है कि 2018 में इन्होंने पीएमएलए मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट का जो संशोधन किया था उसमें बेल मिल पाना लगभग असंभव कर दिया था। नॉर्मली क्रिमिनल सिस्टम में होता है कि you are innocent until proven guilty. अब पीएमएलए देश का ऐसा कानून हो गया है, मेरे ख्याल से विश्व का इकलौता कानून हो गया है कि जहां पे एक बार आपको जेल में डाल दे तो you are guilty unless you are proven innocent.
जी, All right, चलिए सवाल एक बार गौरव भाटिया का।
और यही प्रॉब्लम है कि आज।